ये जो ट्रांसपेरेंट कवर है ये पुरानी वाली आरआर में फिट बैठेगा कि नहीं है। हर कोई जो है एक ही कमेंट कर रहा है कि भैया ये क्यों नहीं चेंज किया। आपको जो है टायर प्रेशर यहाँ पे दिखा देगा कि भैया फ्रंट में क्या है। तो फाइनली जो आर आर थ्री टेन मेरे साथ में है और ये इसका बॉम्बर ग्रे कलर, ये जो एक नया कलर इन्होंने लॉन्च किया है, लेकिन बाइक के बारे में ऑलरेडी हम बात कर चुके हैं, आपको पता है। अब जो है ना मैं बात करने वाला हूँ इस बाइक के अंदर कुछ एक ऐसी चीज़ें जो कि आप चाहते हो अपनी पुरानी वाली आरआर में लगवाना, लाइक ये विंगलेट्स आप लगवा सकते हो कि नहीं, ये जो ट्रांसपेरेंट कवर है ये पुरानी वाली आरआर में फिट बैठेगा कि नहीं, या फिर लगवा सकते हैं कि नहीं। बहुत सारे ऐसे डाउट्स है भैया आपके, एंड हर कोई जो है एक ही कमेंट कर रहा है कि भैया ये क्यों नहीं चेंज किया, क्योंकि लोगों को इसकी छनछनाहट या फिर इसकी आवाज़ है वो पसंद ही नहीं है। इसके अंदर एक आवाज़ आती है जो आपको पता होगा, जो अपाचे आर आर यूज़र है उसको पता है कि जो छनछनाहट की आवाज़ है ना वो कभी भी नहीं जाती इसकी। तो वो तो मैं भी चाह रहा था कि एटलीस्ट इसको अपडेट करे, बट वो साउंड अभी इसमें है कि नहीं वो भी अपन देखेंगे, वाइब्रेशन कितनी है वो भी अपन देखेंगे, उसी के साथ क्या क्या नए चेंजेस हुए हैं वो भी मैं आपको बताऊंगा, विस्तार से बताऊंगा डिटेल में। और वेरिएंट का सबसे बड़ा लोचा था कि भाई वेरिएंट तो समझा दो, क्योंकि जब मैंने शोरूम में वीडियो बनाई थी ना भाई मेरे को खुद नहीं पता था उतनी सारी डिटेल्स, तो मैंने मतलब ठीक है बाइक दिखा दी थी बट डिटेल में मैं नहीं गया। अब जाते हैं डिटेल में, स्टार्ट करते हैं सबसे पहले कि इस बाइक की प्राइस क्या है और क्या Variants हैं। देखो जी तीन कलर है, ये ग्रे कलर है, रेसिंग रेड कलर है, रेप्लिका रेड कलर है। अब बेस वेरिएंट जो स्टार्ट होता है वो two lakh seventy five thousand start होता है, उसमें जो आपको रेसिंग रेड ही मिलेगा, ग्रे नहीं मिलेगा। उसके बाद सेकंड जो वेरिएंट है उसमें आपको लाइक जो है क्विक शिफ्टर मिल जाएगा, इसके अंदर क्विक शिफ्टर नहीं मिलेगा आपको, लाइक जो टू टू सेवेंटी फाइव वाला है ना उसके अंदर क्रूज कंट्रोल मिलेगा, बाकी सारी चीज़ें मिलेंगी, लेकिन उसके अंदर क्विक शिफ्टर नहीं मिलेगा। क्विक शिफ्टर चाहिए तो आप रेसिंग रेड की तरफ जाओ या फिर बॉम्बर ग्रे की तरफ जाओ, आपको जो है उसमें एक्स्ट्रा पे करना पड़ेगा। तो बॉम्बर ग्रे जो कलर है ना वो two lakh ninety seven thousand ex showroom है and on road two three lakh fifty thousand के आसपास है, जबकि रेसिंग रेड आप क्विक शिफ्टर के साथ लेते हो तो पाँच हज़ार रुपये सस्ता पड़ेगा, two lakh ninety two thousand price उसकी ex showroom and on road जाएगा लगभग लगभग आपका वही पाँच हज़ार रुपये सस्ता, तीन लाख पैंतालीस हज़ार के आसपास। तो ये तो होगी भैया इन नीचे वाले Variants की प्राइस। अब रेप्लिका जो एडिशन है या फिर डायनेमिक किट, डायनेमिक प्रो, वो क्या चीज़ें हैं? देखो सबसे पहले किट्स के बारे में बात करते हैं। इसके अंदर आपको दो किट मिलती है, dynamic kit, dynamic kit pro. Dynamic kit में क्या है कि डायनेमिक किट में आपको आ, सबसे पहले तो ये डायनेमिक किट वाला वेरिएंट ही है मेरे साथ में। इसके अंदर आपको एडजस्टेबल फ्रंट सस्पेंशन मिल जाएंगे, आपको जो है टायर प्रेशर यहाँ पे दिखा देगा कि भैया फ्रंट में क्या है, रियर में क्या है, ये चीज़ें। उसके बाद इस बाइक के अंदर आपको जो है ना आ, मिलती है ब्रास कोटेड चेन, जिसके लिए आपको अट्ठारह हज़ार रुपये पे करने हैं। मतलब ये जो तीन चीज़ें बताई मैंने, इसके लिए आपको अठारह हज़ार रुपये अलग से पे करने पड़ेंगे, क्योंकि ये है डायनेमिक किट। अब डायनेमिक किट प्रो में क्या है, उसके अंदर जो है ना आपको एडजस्टेबल सस्पेंशन वगैरह नहीं मिलेंगे, टायर प्रेसिंग माउंटिंग सिस्टम भी शायद ना मिले। उसके अंदर क्या मिलेगा, R T D S C, racing tune dynamic stability control. ये तो एक नॉर्मल इसके अंदर भी है, बट उसके अंदर एक्स्ट्रा फीचर लोडेड है, जिसके अंदर आपको wheelie control, stoppie control, leaning control, सारी ही तो चीज़ें मिल जाएगी। तो भाई वो जो वेरिएंट है ना वो और भी मज़ेदार है। जिन लोगों को शौक है या फिर भूत सवारी की, भैया मेरे को तो लीनिंग करनी है, बढ़िया मतलब शोबाजी करनी है, हवाबाजी करनी है और बढ़िया लिटाते हुए बाइक को चलाना है या फिर मेरे को व्हीलियाँ मारनी है, स्टोपियाँ मारनी है, वो लेना उस वेरिएंट को, क्योंकि वो ज़्यादा बढ़िया है। बाकी जो लोग जानते हैं अच्छे से स्टंट वगैरह, उनको इन सब चीज़ों की भी ज़रूरत नहीं होती, वो चला लेते हैं बिना उसके भी। अब प्राइस का आई थिंक आपका क्लियर हो गया। अब जो रेस रेप्लिका है ना, उसके अंदर आप ये दोनों में से कोई भी किट ले सकते हो, इस बॉम्बर ग्रे में भी और रेसिंग रेड में किसी में भी ले सकते हो वैसे तो। बट रेप्लिका रेड के लिए आपको सात हज़ार रुपये अलग से पे करने पड़ेंगे, जो कि लगभग आपका चला जाएगा ऑन रोड थ्री लैख सिक्सटी थाउजेंड के आसपास। एंड उसके अंदर आपने किट इंस्टॉल करा ली तो भैया फिर और भी महंगा हो सकता है, तो वो सारी चीज़ें आपको देखनी पड़ेगी। अब मैं आपको बताता हूँ नेक्स्ट क्या चीज़ें हैं। नेक्स्ट चीज़ है भैया, आप पुरानी वाली आर आर थ्री टेन में विंगलेट्स लगवा सकते हो। भाई देखो, लगवा सकते हो और लगाने में दो चीज़ें, या तो लगवा सकते हो या लगा लगा सकते हो। आप कंपनी से स्पेयर पार्ट खरीद लो और खुद से लगा लो, क्योंकि सेम ही तो पार्ट है, लगा सकते हो, पेस्ट कर सकते हो एक अच्छे से जो है ग्लू से या फिर जो है जो भी अपनी होती है लाइक वो पेस्टिंग वाली, उससे आप कर सकते हो। बट कंपनी नहीं करके देगी, क्योंकि कंपनी अपने पैर पे कुल्हाड़ी नहीं मारेगी, उनको बेचना है लेटेस्ट वेरिएंट। उसके बाद आता है ये क्लच कवर। आपको सबसे पहले जो ना, आपको यदि ये वाला कवर लगवाना है पुरानी वाली आर आर थ्री टेन में, और आप भी ऐसी कूल क्लच प्लेट देखना चाहते हो बाहर से, तो आपको क्या करना होगा कि पुरानी वाली जो आर आर थ्री टेन में था ना, वो आप देखो कुछ इस तरीके का था, लाइक कंप्लीट फ्रंट से चेंज है, बाकी पीछे का जो है सेम ही है। तो आपको क्या करना है कि ये जो बुलेट है ना, ये बुलेट्स जो है नट है, इसके आगे वाला पूरा पार्ट निकलेगा, ठीक है, उसके बाद ये लग जाएगा अपना नया वाला। तो आप लोग लगवा सकते हो लगाने को, ठीक है, बट उसकी कॉस्टिंग वगैरह आपको सर्विस सेंटर में पता करनी पड़ेगी। तो अभी ऑफिशियली कोई ऐसा अपडेट है नहीं, ये बात होगी। अब बात करते हैं नेक्स्ट चीज़ के बारे में। देखो जी, बाइक दिखने में सेम है, एज लाइक एक्सटीरियर आप देखते हो तो ये विंगलेट्स नहीं आ गई है, उसके बाद ये कवर आपको मिल जाएगा ट्रांसपेरेंट, उसके अलावा बाइक सेम ही है। अब क्या नई चीज़ें मैं बताता हूँ। ये देखो एडजस्टेबल लीवर्स यहाँ पे आगे दोनों तरफ फोर स्टेप, एलईडी हेडलाइट्स वगैरह सब पहले से मिलती थी, फ्रंट कंप्लीट सेम है। मिशलिन के टायर्स है, फ्रंट में 110 रोड 5 है, रियर में 150 है, तो दोनों ही टायर रेडियल टायर है और काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस ओरिएंटेड टायर्स हैं। उसके बाद यहाँ 11 लीटर का टैंक है, यहाँ पे बढ़िया सा जो है कलर दे दिया इन्होंने बॉम्बर ग्रे। उसके बाद यहाँ ये वेंट्स वगैरह आपको दिख जाते हैं, काफ़ी प्रीमियम क्वालिटी जो है फील कराएंगे। उसके बाद जो इंजन है ना वो चार बी एच पी ज़्यादा प्रोड्यूस करता है। अब टॉर्क ऑलमोस्ट सेम है ट्वेंटी नाइन एन एम, लेकिन अब ये जीरो टू सिक्सटी कर लेगा लगभग ढाई सेकंड में, और साढ़े छः सेकंड में जो है कर लेगा भैया जीरो टू हंड्रेड। ऑलमोस्ट वो नंबर आ चुके हैं जिसमें निंजा थ्री हंड्रेड करती है, बट इंजन की रिफाइनमेंट कभी भी बीट नहीं कर सकती निंजा थ्री हंड्रेड, और इसमें बहुत दिन रात का फ़र्क है। इंजन जो उसका रिफाइन है ना वो T V S R R three ten में आपको अभी भी नहीं मिलेगा। वाइब्रेशन की बात करूं तो भैया देखो वाइब्रेशन स्टार्ट करके अपन देख लेते हैं। स्टार्ट करते एक और चीज़ दिखाता हूँ, ये देखो क्लच घूमती हुई दिखेगी। अब साउंड आप लोग सुन लेना एक बार इसका, वाइब्रेशन फील नहीं होगी ऐसे, बट जब मैं बैठ के इसके ऊपर चेक करता हूँ तो क्या वाइब्रेशन फील होगी। चलिए जी, बाइक वैसे स्टैंड पे है, मैं बाइक के ऊपर ही बैठ जाता हूँ। अब स्टार्ट करते हैं बाइक को एंड देन फील करते हैं सीट पे फील होती है कि नहीं।
तो देखो जी फील तो होगी क्योंकि सिंगल सिलेंडर है, डेफिनेटली वो चीज़ अपने को यहाँ पे दिखेगी। उसके बाद इस बाइक के अंदर जो है ना बाकी सारी चीज़ें सेम ही हैं। अब जो चेंजेस हुए हैं वो अगेन बता देता हूँ। यहाँ पे क्विक शिफ्टर है बाई डायरेक्शनल, कि आप इसको आ, किसी भी डायरेक्शन में शिफ्ट कर सकते हो, गियर अप साइड डाउन साइड जो भी आप करना चाहो वो भी विदाउट क्लच प्रेस किए तो आप कर सकते हो। फोर स्टेप एडजस्टमेंट इधर भी है उधर भी है। ट्रैक्शन कंट्रोल आपको इसमें मिल जाएगा, एबीएस मिल जाएगा, उसी के साथ में जो है आपको यहाँ पे क्रूज़ कंट्रोल मिल जाता है। बाकी सारे बटन्स वगैरह यहाँ पे है और ये सारी चीज़ें हैं। अब जो नई नई चीज़ें थी वो मैंने आपको ऑलरेडी बता दी है। इसके अंदर जो है प्रेशर भी यहाँ पे शो करेगा, टायर प्रेशर माउंटिंग सिस्टम, ठीक है। उसके बाद इसमें कई सारे मोड्स हैं, जैसे अर्बन मोड है, ये रेन मोड है, ये स्पोर्ट्स मोड है, ये ट्रैक मोड है। डायरेक्ट आप इससे कर सकते हो चेंज, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से काम करता है। बाकी सेटिंग्स में जाओगे तो राइड मोड यहाँ से चेंज कर सकते हो, trip mode, my vehicle, preferences, ये सब। अब किसी को तो यही नहीं पता भाई सेटिंग्स में कैसे जाना, तो ये एंटर का बटन दबा दो, ये आप चले जाओगे। फिर एंटर दबाओगे तो आप ये राइडिंग मोड्स में चले जाओगे, यहाँ से एग्जिट हो जाओगे, यहाँ से कंप्लीट एग्जिट आ जाओगे। तो कुछ इस तरीके से काम करता है। एडजस्टेबल फ्रंट सस्पेंशन है, डायनेमिक किट प्रो में आपको ये नहीं मिलते। तो ये सारी चीज़ें थी। प्राइस ऑलरेडी मैंने बता दी, बाइक में क्या क्या नए चेंजेस हुए वो मैंने आपको बता दिए। अब आपकी कोई डाउट है तो भाई नीचे कमेंट कर लेना। हाँ, ये जो एग्जॉस्ट है ना ये नहीं होने वाला भाई चेंज, इसको तो आप लोग देखो बस जब तक है तब तक। चलिए जी, जा रहा हूँ मैं तो इस बाइक को छोड़ के, क्योंकि इसके अलावा उधर एक रेड कलर भी है और कई सारे कलर है, सब मैं आपको दिखाऊंगा धीरे धीरे। तो तब तक के लिए आप लोग क्या करना ना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक कर देना, राइट वीडियो आने वाली है, काफ़ी कुछ आने वाला है। चलिए जी, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, लव you guys.